हलो एंड वैलकम मैं हूँ नीलम हैरा और आप देख रहे हैं टुडेज जहां होता है आपका फिल्म इंडस्ट्री से डारेक्ट कनेक्शन रश्मी और सिधार्थ में हुई गर्मा गर्मी गुस्सा करना सिधार्थ को पड़ा भारी विगबोस 13 का दूसरा सप्ता शुरू हो चुका है और अब तक शो में अच्छी खासी गर्मा गर्मी हो चुकी है अब तक कोई भी ऐसे कंटेस्टेंट नहीं है जिनके बीच अच्छ से दोस्त लग रहे थे उनमें भी तक्रार नजर आने लगी है कुछ ऐसा ही हो रहा है रश्मी देशाई और सिधार्थ शुकला के साथ विगबोस सीजन 13 में सिधार्थ शुकला को बेहद स्ट्रॉंग कंटेस्टेंट माना जा रहा है सिधार्थ शुकला की एक बड़ी फैन फॉलोइंग है फैन्स ने सिधार्थ के काम को हमेशा से पसंद किया है बिगबोस के घर में भी सिधार्थ को काफी पसंद किया जा रहा है लेकिन बीते अपिसोड में सिधार्थ और रश्मी को एक दूसरे से लड़ते हुए देखकर फैन्स काफी ज़ादा निराश हुए ह बिगबोस के फैन्स शो में ओन स्क्रीन कपल सिधार्थ और रश्मी का कनेक्शन देखने के लिए काफी ज़ादा एकसाइटिड थे लेकिन बीते अपिसोड में सिधार्थ और रश्मी को एक दूसरे से लड़ते हुए देखकर फैन्स काफी ज़ादा निराश हुए हैं सौमबार को भी बिग बॉस में रश्मी और सिधार्थ के बीच किचिन के काम को लेकर तीक ही बहस हुई थी सबजी काटने को लेकर रश्मी और सिधार्थ एक दूसरे से भिड़ गए थे आज फिर से ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा मेकर्थ दूरा जारी किये गए प्रोमो में रश्मी और सिधार्थ एक दूसरे से जगडते दिखाई दे रही है इस बार दोनों रोटियों को लेकर आमने सामने हैं सोचल मीडिया पर यूजर्थ सिधार्थ को ओवर ग्रेसिव बता रहे हैं सिधार्थ का रश्मी पर चिलाना और गुस्सा करना फैंस को विल्कुल भी पसंद नहीं आया है एक यूजर ने लिखा सिधार्थ शुकला की इमेज टीवी इंडस्ट्री में हमेशा बत्तमीज इंसान की रही है जो हमेशा ओवर अग्रेसिव रहता है और गुस्से में कुछ भी बकवास कर देता है तभी तो एक शोज से उसको निकाल भी दिया था उसकी नकरे देखकर और अब बिग बॉस में हमें लाइफ देखने पड़ेंगे उसकी नकरे एक दूसरे यूजर ने लिखा आज शुकला जी का मूट सही नहीं था शायद हर किसी के ओपर आज बरस रहे थे मुझे उनकी परसनल्टी बहुत पसंद है लेकिन आज उन्होंने अपने फैंस को निराश किया है जानकारी के अनुसर आपको बता दें कि रश्मी और सिधार्थ शुकलाइक टीवी शो में एक साथ काम कर चुके हैं दोनों के बीज डेटिंग की भी खबरे थी बिग बोस में भी रश्मी और सिधार्थ को पार्टनर्स बनाया गया है लेकिन सिधार्थ के प्रती सोशल मीडिया यूजर्थ का गुस्सा देखकर लगता है कि रश्मी पर गुस्सा करना सिधार्थ पर काफी भारी पड़ गया है इस अपडेट से जुड़ी आपकी जो भी राय है आप प्लीज हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं आप हमारी न्यूज को टुडेज डॉट कॉम पर भी देख सकते हैं और यूट्यूब पर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं थैंक यू सो मच की वाचिंग तोडेज फोर मूर नूस